हेलो फ्रेंज जैसा कि आप जानते हैं MIUI 9 की ग्लोबल बीटारम की नई अपडेट आ चुकी है जो है 7.12.1 और इस अपडेट में हमें मिलते हैं कुछ कमाल के इंप्रूइमेंट्स नोटिफिक्शन शेड में सबसे पहले एक fix है यहाँ पर की जो आइकन्स यहाँ पर नोटिफिक्शन बार में नहीं दिख रहे थे प्रॉपर न Josh पматलर हम देख सकते हैं नोटिफिक्शन बार में यहाँ पर सारा इकन्स छेटी किसके अब है तो सबसे पहले मैं अगर यहाँ पर जाता हूँ तो यहां पर मुझे सारे नॉटीफिकेशंद दिखते हैं यह इसे और हर चीज में अलगल लगए कि कौन से अप में हम कितना यहां से कर सकते जैसे कि WhatsApp में हम कुछ रिप्ले कर सकते हैं तो कुछ ऐपस में नहीं कर सकते हैं messenger सबसे पहले देखते हैं होट्पट के वारे में तो यहां से हम इसे पूरी त्राय से एक्टिव अर्ड डिसेक अब बंद कर सकते हैं यहां पे हम टर्ण ऑफ कर सकते हैं डायरेक्ली तो अगर मैं इसे तर्ण ऑफ कर देता हूं तो एक नोटिफिक्स चला गया और यहां पर ए तो यह पूरी लीटेल मुझे दिखाता है तो यह कुछ और इसके बाद यह भी सेम ही है कि अगर मैं हाँ यहाँ पर क्लिक करूंगा तो पूरी डीटाल दिखायगा अब देखिए जीमेल में तो जैसे यहाँ पर क्लिक करूंगा तो मुझे यह else guide और कितने time पहला है वो भी दिखाए है यहांपे , मैं मैं यहांपे click करूँगा 33 instruct में तो यहांपे आप मुझे दिखाएगा replay , तो मैं यहांसे quick replay कर सकता हूं तो हैं यहां ऐसे करने से hide हो जाएगा और एक बात कि जो चीज थी कि हम डबल स्वाइब करना पड़ता था इसकी डीटेल देखने के लिए अब वो हम सिंगल स्वाइब कर सकते हैं अगर कम एप्लिकेशन ओपन होगी तो यहां पर कम ही नोटिफिकेशन है तो अगर मैं जीमेल पर सिंगल से स्वाइब करूंगा तब भी यह डीटेल तो अगर मैं ऊपर के तो स्वाइब करूंगा तो डीटेल हाइड हो जाएंगी इस तरह से तो यह था कुछ पीचर इसके बाद में और अब हम बात करें यहां पे कुछ एप्स जैसी कि यह सावन तो यहां पे एप्स का नेम नहीं दिखा रहा और इसके साथी मैं इसे कंट् करता हूं इसके बाद यहां पे है पेसर जिसके में यहां पे स्टेप दिखाया गए है लेकिन यहां से स्टार्ट और स्टॉप नहीं कर सकते इसके लिए मुझे अप्री किसन में जाना पड़ेगा कि मैं अप्रिकेशन में जाकर इसे बंद कर पाऊंगा इसके बाद मोबी जन में जिससे में यह वीडियो रेकॉर्ड करता हूं यहां पर मैं इसे पूस्ट कर सकता हूं इससे पहले यहां पर मुझे टैप करना पड़ता था रेकॉर्डिंग को स्टॉप करने के लिए लेकिन यहां से अब मैं यहां पर option दीखाए गया है और मैं यह hide भी कर सकता हूं तो यह थे notifications इसके अलावा सारे notifications को मैं एक बार में नहीं दीखा सकता है इसलिए मैंने images capture कर ली है इसकी screenshot से तो आप देख सकते हों देख सके क्या-क्या option मिलेंगे तो सबसे पहले WhatsApp में यहां पर मैंने नेम और नंबर सटा दिये हैं तो आप देख सकते हैं आप WhatsApp में अगल दो message होंगे अलग-अलग numbers या contact से तो भी आप दोनों को replay कर पाएंगे अलग-अलग separately यहां पर पहले में रिप्ले कर रहे हैं यहां पर दूसरे वाले में तो यह है और मैं दूसरा दिखा होते हैं यहां पर वो भी जन का है जो आप मैं देख लिया कि यहां पर capture records और content का option दिया रहा है इसके बात music में मैं पोस्त कर सकता हूं और यहां से मैं आगे बढ़ सकता हूं हम जी मेल का हमने देख लिया इसके बाद जीरम्यूसिक में यहां पे हम मिउसिक को सकते और बदल सकते हैं इसके साथ ही से हम बढ़ा छुटा कर सकते ऊपर के option से इसके बात हाइक में एक चीज मुझे समझने आई यहां पर हम रिपले नहीं कर सकते हैं यहां से लाइक भी कर सकते हैं जो एक बहुत ही आच्छी बाथ है तो यह थे साथ एप जो मैंने अभी के लिए चेक किए है नोटिफिक्शन सेड के लिए अगर आपके वीडियो पसंद आओ तो जरू से लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल को क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूंगा